नमस्ते विद्यार्थियों, JCERT के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, हम आठवीं कक्षा के इतिहास विषय का अध्ययन कर रहे हैं और हमारे समक्ष आपका दूसरा चैप्टर है और दूसरे चैप्टर के इस पांचवें वीडियो के माध्यम से मैं इस पाठ के शेष बचे हुए अंशों को आपके समक्ष प्रस्तुत करने का प्रयास करता हूं। तो विद्यार्थियों, मैं बता दूं कि इसमें मैं दो चीज़ों को मुख्य रूप से शामिल करूंगा, एक लॉर्ड हेस्टिंग्स का सर्वोच्चता का दावा और दूसरा लॉर्ड डलहौजी का विलय का सिद्धांत। तो ये दो चीज़ें क्या हैं, इसकी जानकारी आपको आठवीं कक्षा में होनी चाहिए। तो विद्यार्थियों, आप अपने इतिहास पाठ्य पुस्तक के पेज नंबर 22 और 23 को खोल लें। तो यहाँ पे आपको सर्वोच्चता का दावा आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं, जिसको हम लोग अंग्रेजी में कहते हैं क्लेम टू पारामाउंसी। यदि क्लेम टू पारामाउंसी आपको समझना है तो हम कुछ ही शब्दों में आपको समझा सकते हैं कि भारत में सन 1813 में लॉर्ड हेस्टिंग्स के आने के पहले तक जो भारत की सर्वश्रेष्ठ या सर्वोच्च सत्ता थी वो मुगल शासक थे या कि मुगल सम्राट थे। लेकिन लॉर्ड हेस्टिंग्स के आने के बाद मुगल सम्राटों की जो वास्तविक स्थिति है वो कमज़ोर हो गई और मुगल शासकों के स्थान पर जो सर्वोच्च पावर या सुप्रीम पावर या पैरामाउंट पावर जो है वो मान लिया गया अंग्रेजों को। बस यही चीज़ है बच्चों सर्वोच्चता का दावा, यानी कि क्लेम टू पैरामाउंसी। जो भी भारत में देसी रियासत थे, राजे रजवाड़े थे, उनको ये समझाने का प्रयास किया गया, धमकाने का प्रयास किया गया, अधिग्रहण करके उनको किसी भी प्रकार से उनके दिमाग में डालने की कोशिश की गई कि मुगल शासक भारत के सुप्रीम पावर नहीं है, पैरामाउंट पावर नहीं है, बल्कि अंग्रेज हैं। तो बच्चों आप देखिए पेज नंबर 22 पे, लॉर्ड मिंटो के बाद 1813 में लॉर्ड हेस्टिंग्स भारत का गवर्नर जनरल बनकर आया। बिल्कुल आया। हेस्टिंग्स के भारत आने के पहले तक आप देख सकते हैं यहाँ चित्र भी है, ये चित्र किसकी है? ये लॉर्ड हेस्टिंग्स की है। ठीक है, हेस्टिंग्स के भारत आने के पहले तक मुगल शासक को औपचारिक रूप से सर्वश्रेष्ठ माना जाता था, परंतु हेस्टिंग्स ने सर्वोच्चता की एक नई नीति की शुरुआत की, है ना। इसने गवर्नर जनरल के रूप में भारत में राजनीतिक श्रेष्ठता को और बढ़ाने का प्रयास किया। भारतीय राज्यों से जो ऊपर अपनी सर्वोच्च सत्ता यानी अंग्रेजों की सर्वोच्च सत्ता को स्थापित करने का उसने प्रयास किया। इसके लिए उसने क्या किया? भारतीय रियासतों का अधिग्रहण किया और आवश्यकता अनुसार उनको धमकाया भी। ठीक है, तो यही चीज है सर्वोच्चता का दावा। कुल मिलाकर मुगल सम्राटों की जो वास्तविक स्थिति है वो हो गई सेकेंडरी, है ना, वो बाद में आई। और जो सुप्रीम पावर है, पैरामाउंट पावर है, वो कौन हो गया? अंग्रेज, यानी कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी। तो आप समझ गए होंगे बच्चों। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और थोड़ा देखते हैं कि लॉर्ड हेस्टिंग्स भारत आकर के उसने क्या-क्या किया था। तो एक महत्वपूर्ण चीज जो उनके नाम के साथ जुड़ती है वो है एंग्लो नेपाल वार, यानी कि नेपाल के साथ युद्ध और सुगौली की संधि। ये हुआ था लॉर्ड हेस्टिंग्स के ज़माने में। हेस्टिंग्स के ज़माने में ही पिंडारियों का दमन हुआ था। बहुत चीज़ें ऐसी हैं बच्चों जो आप आगे उच्चतर कक्षाओं में पढ़ेंगे, यहाँ आप सारांश रूप में जानिए। और तीसरा चीज़ जो मराठा फेडरेशन था, बच्चों मैंने आपको ब-, मैं आपको बता चुका हूँ कि 1761 में पानीपत का जो तीसरा युद्ध होता है उसमें मराठे हार जाते हैं। हार जाने के बावजूद जो मराठे हैं वे अपना फेडरेशन बना लेते हैं और अलग-अलग स्थानों से उनका अलग-अलग शासन चल रहा होता है, जैसे कि इंदौर से, जैसे कि ग्वालियर से, नागपुर से, पूना से इत्यादि से, है ना। तो इस मराठा फेडरेशन को एक तरह से अंग्रेज़ों ने अंत कर दिया। लॉर्ड हेस्टिंग्स के ही समय में ये चीज़ हुआ और लॉर्ड हेस्टिंग्स ने मराठों को बना दिया क्या? पेंशन भोगी, यानी कि उनको अब पेंशन मिलने लगा और सुप्रीम पावर कौन हो गया? ब्रिटिशर्स, है ना। तो आप यहाँ तक समझ गए होंगे। अब चलिए हम लोग चलते हैं डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, यानी कि विलय का सिद्धांत को अब हम समझते हैं। तो विलय का सिद्धांत जो है इसका संबंध है लॉर्ड डलहौजी से। अब हम लोग सबसे पहले ये देखते हैं कि लॉर्ड डलहौजी ने भारत आके क्या कुछ काम भी किया या सिर्फ डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स ही किया, है ना। सिर्फ विलय का सिद्धांत से उसका नाम जुड़ता है या कुछ और चीज़ें भी हैं। तो विद्यार्थियों आप पेज नंबर 23 पे चलिए, देखिए बहुत सारी चीज़ें हैं जो लॉर्ड डलहौजी के नाम के साथ जुड़ती हैं। पहला तो कि वो आया था सत्रह सौ सॉरी अट्ठारह सौ अड़तालीस में और वो गया है अट्ठारह सौ छप्पन में, है ना। तो इस पूरे आठ वर्षों के कार्यकाल में उसके द्वारा क्या-क्या हुआ है। पहला कि 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को मुंबई से थाने के बीच 35 किलोमीटर पहली रेल सेवा लॉर्ड डलहौजी के समय ही शुरू हुई थी। तो महत्वपूर्ण बात है बच्चों। दूसरा, अठारह सौ चौवन में कलकत्ता से आगरा के बीच टेलीग्राफ सेवा शुरू हुई थी। बच्चों आप सोचेंगे टेलीग्राफ सेवा शुरू हुई तो क्या हुई, कौन सी बड़ी बात हो गई। बच्चों याद रखिएगा कि लॉर्ड डलहौजी के ठीक जाने के बाद, जबकि लॉर्ड कैनिंग था भारत का गवर्नर जनरल, उस समय अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता संग्राम या सिपाही विद्रोह हुआ था। उस समय अंग्रेजों के बहुत काम आया था ये टेलीग्राफ सेवा, है ना।
यानी कि कलकत्ता से आगरा तक क्या हो रहा था, ये सभी बातों की जानकारी अंग्रेजों को पता चल रही थी। इसके बाद हर जिले में एक सरकारी स्कूल वुड्स डिस्पैच के अंतर्गत खोला गया, जिसको हम लोग जिला स्कूल कहते हैं। आप देख सकते हैं रांची में भी जिला स्कूल है, चाईबासा में जिला स्कूल है, हर जगह एक एक जिला स्कूल है। इसके बाद है अठारह सौ चौवन में पोस्ट ऑफिस एक्ट के माध्यम से पूरे भारत में डाक प्रणाली, यानी कि चिट्ठियों की आवाजाही का जो सिलसिला है वो भी लॉर्ड डलहौजी के ज़माने में ही शुरू हुआ। तो यहाँ तक आप समझे होंगे। अब हम लोग चलते हैं और समझने का प्रयास करते हैं कि डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स क्या है। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं बच्चों, doctrine of lapse was based on the ideas that in case a ruler of dependent state died childless, the right of ruling over the state reverted or lapsed to the sovereign. अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है बच्चों कि जैसे हमारे देश में गोद प्रथा थी, यानी कि एडॉप्शन कस्टम था, जिसको कि हम लोग लैब कस्टम भी बोलते थे। तो जैसे कि हम अपने पिता के क्या हैं, जैविक वारिस हैं। आप अपने पिता के क्या हैं, जैविक वारिस हैं, यानी यानी कि बायोलॉजिकल हेयर हैं। तो यदि आपके पिता राजा हैं तो आप स्वतः अपने राज्य के राजा बनेंगे आने वाले समय में, है ना। तो अंग्रेजों के समय में एक नई बात क्या हुई कि जैविक वारिस के अभाव में भारत में बच्चा गोद लेने की प्रथा परंपरागत रूप से प्रचलन में सदैव रहा है, आज भी है। लेकिन पहली बार ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने लाभ के लिए सामाजिक नियमों के साथ छेड़छाड़ किया। क्या छेड़छाड़ किया? यही कि आप बच्चा गोद नहीं ले सकते हैं और ऐसे बच्चे को आपके किंगडम का, आपके रियासत का राजा नहीं माना जाएगा। यही है डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। अब इसको थोड़ा हम लोग विस्तार से जानते हैं। तो डलहौजी काल में जो राज्यों की जो कैटेगरी थी वो तीन थी। पहला, अंग्रेजों से पूर्णतः स्वतंत्र राज। दूसरा, सहायक संधि की शर्त मान चुके देसी रियासत जैसे कि मराठा या फिर मुगल या हैदराबाद के निजाम वगैरह, है ना, जो कि सहायक संधि की शर्तों को मान चुके थे। और तीसरा, जो कि सीधे ब्रिटिश द्वारा निर्मित राज्य था जैसे कि सतारा, है ना। जब मराठों के कुछ भूभाग को जीत लेते हैं अंग्रेज, तो उन लोगों ने एक प्रांत बना दिया था, एक नया रियासत बना दिया था अपने बलबूते, जिसका नाम था सतारा। तो इस तरह का जो रियासत बना था ना, वो हुआ डिपेंडेंट स्टेट। क्या हुआ? Dependent state. तो ये तीन तरह का स्टेट था। तो इसके लिए कैटेगरी जो वन थी ना, कैटेगरी वन का मतलब अभी अभी जैसे मैंने बताया कि अंग्रेजों से पूर्णतः स्वतंत्र राज्य। तो जो अंग्रेजों से पूर्णतः स्वतंत्र राज्य थे, वहाँ नियम बनाया गया कि प्रथम सूची के राज्य जो अंग्रेजों से पूर्णतः स्वतंत्र थे, वे गोद निषेध से पूर्णतः अलग और स्वतंत्र, यानी कि वे चाहे जो भी करें अंग्रेजों को उससे कोई लेना देना नहीं है। और दूसरा मैंने आप, आपको बताया कि सहायक संधि या कि सब्सिडियरी अलायंस जिन लोगों ने मान लिया था, किन लोगों ने मान लिया था? जैसे मुगलों ने मान लिया था, मराठों ने मान लिया था, हैदराबाद के निज़ाम ने मान लिया था, और आगे चल कर के मैसूर के शासकों ने भी मान लिया था, है ना, टीपू सुल्तान के बाद। तो ऐसे जो कैटेगरी टू वाले जो राज्य थे उनके लिए सहायक संधि मान चुके देसी रियासत वंश चलाने के लिए गोद ले सकते थे, लेकिन इसके लिए कंपनी की अनुमति जरूरी थी। बच्चों, कहने के लिए तो कंपनी की अनुमति, लेकिन क्या आपको लगता है कि कंपनी की अनुमति बहुत आराम से मिल जाती होगी? नहीं, बहुत मुश्किल से। और तीसरा है बच्चों, सीधे ब्रिटिश द्वारा निर्मित राज्य सतारा। तो ऐसे राज्यों के लिए तो एकदम से लॉर्ड डलहौजी ने बहुत कड़ा नियम लगा दिया और क्या कहा, जिन राज्यों को अंग्रेजों ने खुद निर्मित किया था वहां पूरी तरह से गोद निषेध लागू किया गया, जैसे कि सतारा। कहने का मतलब कि आप नहीं ले ले सकते हैं बच्चा गोद, और आपका राज अंग्रेजी राज में मिलाया जाता है। बच्चों, एक बात याद रखिएगा कि लॉर्ड डलहौजी के ज़माने में जितने राज्यों को भारतीय संघ में मिलाया गया, यानी कि ब्रिटिश प्रांत में मिलाया गया, उतना किसी के द्वारा नहीं मिलाया गया। इसलिए आप देखेंगे कि भारत के इतिहास में लॉर्ड डलहौजी के लिए एक अलग चैप्टर आपको पढ़ने को मिलता है। लॉर्ड डलहौजी को लेकर के बहुत सारी बातें आपको विस्तार से जानने का मौका मिलता है। तो चलिए हम लोग सबसे पहले देखते हैं हड़प नीति का पहला शिकार सतारा। आप महाराष्ट्र के वर्तमान नक्शे को देख सकते हैं बच्चों, और इसमें आप देख सकते हैं कि सतारा मात्र एक सिटी है, मात्र एक शहर है आज के डेट में, है ना। लेकिन उस समय, जिस समय सतारा राज्य को भारत में, ब्रिटिश भारत में मिलाया गया था, तो हड़प नीति के तहत उस समय क्या हुआ था? तो सन 1818 में आंग्ल मराठा युद्ध के बाद अंग्रेजों ने मराठा साम्राज्य से काटकर सतारा को अलग राज्य बनाया था। सन 1848 में यहाँ के शासक शाहजी की मृत्यु हो जाती है और उनका कोई प्राकृतिक उत्तराधिकारी नहीं होता। तो प्राकृतिक उत्तराधिकारी नहीं होता तो हड़प नीति का पहला शिकार बन जाता है सतारा। समझ गए बच्चों?
अब चलिए हम लोग दूसरे राज्य की बात करते हैं, संबलपुर। हमारे झारखंड राज्य के दक्षिण में उड़ीसा राज्य है और उड़ीसा राज्य में आपने उड़ीसा के पश्चिमी क्षेत्र में आपने नाम सुना होगा संबलपुर। संबलपुर आज एक सिटी है, एक बड़ा महानगर है और उड़ीसा का एक महत्वपूर्ण शहर में इसकी गिनती होती है। लेकिन बच्चों, इस संबलपुर शहर में कभी किंगडम हुआ करता था, कभी रियासत होता था, कभी यहाँ राजा हुआ करते थे। और एक बात याद रखिएगा कि संबलपुर स्टेट जो था सिर्फ संबलपुर सिटी ही नहीं था, बल्कि उसके आसपास के क्षेत्र भी थे, जिसमें कि छत्तीसगढ़ राज्य के बहुत सारे क्षेत्र इसमें शामिल थे। आप यहाँ नक्शे को देख सकते हैं। मैंने एक हाथ से ही नक्शा तैयार किया है जिसके माध्यम से आपको इसकी जानकारी देने का मैंने प्रयास किया है। तो यहाँ क्या हुआ था बच्चों, संबलपुर राज अठारह सौ उनचास यानी कि डलहौजी के आने के ठीक एक साल बाद संबलपुर राज को हीराखंड साम्राज्य कहा जाता था। यह राज पश्चिमी उड़ीसा से लेकर छत्तीसगढ़ तक फैला हुआ था। संबलपुर के राजा नारायण सिंह की मृत्यु निसंतान होती है। निसंतान होती है मतलब बिना बाल बच्चा के, कोई बच्चा उनका नहीं होता है। विधवा रानी ने शासन अपने हाथों में लिया, परंतु डलहौजी ने रानी के अधिकार को अस्वीकृत कर जैतपुर और संबलपुर को अठारह सौ उनचास में साम्राज्य में विलीन कर लिया, विलय कर लिया। इस तरह से संबलपुर स्टेट समाप्त हो गया। समझ रहे हैं बच्चों? अब तीसरा भी हमारा ही पड़ोसी है, उदयपुर। आप सोचेंगे बच्चों उदयपुर यानी कि राजस्थान, नहीं बच्चों, इस उदयपुर को हम लोग उदयपुर या धर्मजयगढ़ कहते हैं और ये स्थान हमारे झारखंड राज्य के ठीक थोड़े पश्चिम में है, है ना। आज का जो रायगढ़ जिला है या सरगुजा है ना, जसपुर या कोरिया जिला है, ये छत्तीसगढ़ का, उस क्षेत्र को तब उदयपुर या धर्मजयगढ़ कहा जाता था। तो इसको भी अंग्रेजों ने हड़प नीति का शिकार बनाया। अब इसको आप देख सकते हैं, है ना, नक्शे में आप देख लीजिए इसको कि किस प्रकार से इसको अठारह सौ बावन में अंग्रेजों ने अपनी विलय नीति का शिकार बनाया। लॉर्ड डलहौजी ने इसको अपनी विलय नीति का शिकार बनाया। अब आगे है बच्चों, देखिए झांसी की रानी, इसके बारे में आप लोगों ने सुना ही है, कविताएं, कविता भी पढ़ी आपने, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। वहाँ क्या हुआ था बच्चों, अठारह सौ तिरपन ईस्वी में वहाँ के जो राजा हैं गंगाधर राव, उनकी मृत्यु हो जाती है। आप देख लीजिए झांसी जो है उत्तर प्रदेश में है, लेकिन एकदम मध्य प्रदेश से सटा हुआ है। यहाँ क्या हुआ था बच्चों, अठारह सौ तिरपन में झांसी के राजा गंगाधर राव का देहांत हो गया। देहांत से पहले राजा ने दामोदर राव नामक बालक को गोद लिया था।
20 फरवरी अठारह सौ चौवन को डलहौजी ने यह निर्णय बदल दिया। बहुत कुछ जानने को है बच्चों, लेकिन अभी इस वीडियो के माध्यम से बहुत लंबा तो नहीं बताया जा सकता है। आप खुद से भी इन चीज़ों को पढ़ने का प्रयास करिएगा, नेट में भी ढूंढने का प्रयास आप कर सकते हैं, है ना। और उच्चतर कक्षाओं में तो आप पढ़ेंगे ही बच्चों। आगे देखिए नागपुर, है ना, जो कि मराठा पावर के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण स्थान माना गया है नागपुर। उस नागपुर का क्या हुआ था बच्चों, देखिए नागपुर स्टेट के जो राजा थे राघोजी भोसले बिना किसी संतान के ही मृत्यु को प्राप्त हो गए, यानी मृत्यु हो गई। मृत्यु के पूर्व उन्होंने जसवंत राव को गोद लिया, लेकिन डलहौजी ने इसे अस्वीकृत कर नागपुर को ब्रिटिश भारत में विलीन कर लिया, यानी कि विलय कर लिया। इसी तरह से बच्चों अठारह सौ छप्पन में क्या होता है, अवध को भारत में यानी ब्रिटिश भारत में मिला लिया जाता है। अब बच्चों आप देख सकते हैं सत्रह सौ संतानवे का ब्रिटिश भारत है ना, इसमें जो येलो कलर में, जो पीला कलर में दिखाया जा रहा है वह अंग्रेजों के द्वारा विजित क्षेत्र है या अंग्रेजों के अधीन वाला क्षेत्र है। ये सत्रह सौ संतानवे की बात है। टीपू सुल्तान के की मृत्यु से दो साल पहले का ये भारत है। सत्रह सौ निन्यानवे में टीपू सुल्तान की मृत्यु हुई थी लड़ते लड़ते अंग्रेजों के साथ। अब ये नक्शा देखिए बच्चों, ये 1840 का है। इसमें आप देख सकते हैं कि भारत के कितने बड़े भूभाग पर अंग्रेजों का कब्जा हो गया। देखिए बच्चों, ये है सत्रह सौ संतानवे और ये है 1840, यानी कि मात्र 43 साल के अंदर इतना बड़ा परिवर्तन आया भारत के नक्शे में। तो ये जो येलो पार्ट दिख रहा है ये क्या है, ये ब्रिटिश अधीन क्षेत्र है। अब यदि हम थोड़ा और आगे बढ़ें, ये है अठारह सौ सत्तावन का भारत, जिस साल की भारत में क्या हुआ था, जिस साल सिपाही विद्रोह हुआ था या कि भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम। तो अब देखिए येलो वाला हिस्सा कितना ज़्यादा हो गया बच्चों। और एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें जो लाल हिस्सा दिखाई दे रहा है ना, वो तो लाल हिस्सा भी जो है वो ब्रिटिश शासन के अधीन तो नहीं था, लेकिन वह क्षेत्र जो है सब्सिडियरी अलायंस से, यानी कि जो अंग्रेजों की नीति के तहत वे भी अंग्रेजों की अधीनता को किसी न किसी रूप में स्वीकार किए हुए थे। तो यहाँ तक समझ गए होंगे बच्चों। अब चलिए हम लोग थोड़ा सा झारखंड में प्रवेश करते हैं और झारखंड के मामले में जानते हैं कि झारखंड में अंग्रेजों ने किस तरह से प्रवेश किया था।
तो चलिए बच्चों, आप पेज नंबर 26 पे फोकस कीजिए। झारखंड में अंग्रेजों का प्रवेश सिंहभूम जिले की ओर से हुआ था और आपको पता है बच्चों, सिंहभूम जिला कहाँ पे है? बिल्कुल सुदूर दक्षिण में है, उड़ीसा से सटा हुआ है, ठीक है। तो सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में बिहार, बंगाल और उड़ीसा की दीवानी जब ईस्ट इंडिया कंपनी को प्राप्त हुई थी। क्यों प्राप्त हुई थी बच्चों? आप याद कीजिए कि सत्रह सौ पैंसठ में इलाहाबाद की संधि हुई थी और इलाहाबाद की संधि के बाद में बिहार, बंगाल और उड़ीसा में टैक्स कलेक्शन का जो अधिकार है बच्चों, वो किसको मिल गया? कंपनी को मिल गया, यानी ईस्ट इंडिया कंपनी को मिल गया। तो उस समय का बिहार, बंगाल और उड़ीसा यानी कि झारखंड भी बच्चों, झारखंड उसी में समाहित था, झारखंड अलग से राज तो था नहीं, है ना। तो झारखंड उस समय बिहार का एक अंग था। हालांकि उसके छः साल बाद तक अंग्रेजी सरकार यहाँ कोई सीधी प्रशासनिक व्यवस्था नहीं स्थापित कर पाई। बच्चों, वास्तविक बात तो यह है कि झारखंड जो है वो सुदूर क्षेत्रों में जंगलों से भरा हुआ था और ऐसे जंगल वाले क्षेत्रों में अंग्रेजों को प्रवेश करना भी मुश्किल था, है ना। लेकिन बावजूद उसके धीरे-धीरे प्रयास होता है। शुरू में राजस्व वसूली और कानून व्यवस्था लागू करने में अंग्रेजों को काफ़ी कठिनाई हुई, लेकिन धीरे-धीरे अंग्रेज जो है यहाँ प्रवेश कर जाते हैं, है ना। हालांकि इसको लेकर के आगे जो है बहुत सारे विद्रोह भी होते हैं, लेकिन बावजूद इसके अंग्रेज जो हैं झारखंड क्षेत्र में अपना प्रभाव जमाने में सफल हो जाते हैं। और एक महत्वपूर्ण चीज़ देखिए बच्चों, आप अंतिम पंक्ति जो इस पेज की है उसको आप पढ़िए। यहाँ पर आप देख सकते हैं सत्रह सौ तिरानवे में अंग्रेजों के परमानेंट सेटलमेंट कानून के बाद शोषण एवं दमन का चक्र तेजी से चलने लगा, जिसके खिलाफ आदिवासी संघर्ष की शुरुआत हुई। अंग्रेजों को यहाँ के जनजातियों सदानों ने दीकू की संज्ञा दी। तो समझ सकते हैं बच्चों कि एक तरह से अंग्रेजों ने झारखंड प्रदेश को भी अपने क्षेत्र में मिलाने में सफलता प्राप्त कर ली। तो कुल मिलाकर के बच्चों, इन दो चीज़ों को मैंने आपको बताया। बावजूद उसके मैं कहूँगा कि आप अपने टेक्स्ट बुक से जुड़े रहें और जो चीज़ें आपको महत्वपूर्ण लगती है उनको आप लाइन टू बाय लाइन पढ़िए। एक बात हमेशा याद रखिए कि सदियों के परिवर्तन को हम 10-15 मिनट के माध्यम से जानने का प्रयास करते हैं और कोशिश करते हैं कि इन परिवर्तनों को समझें, लेकिन इसके लिए अधिक से अधिक समय देना पड़ता है और अधिक से अधिक स्रोतों से हमें जानकारी ढूंढने की कोशिश करनी पड़ती है। आपके समक्ष आपका जो स्रोत है वो आपका टेक्स्ट बुक है और इस टेक्स्ट बुक को आप कम से कम भली भांति पढ़ जाएं ताकि आप बेहतर जानकारी समझ सकें, है ना। तो ठीक है, इसी के साथ मैं इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूँ। ठीक है बच्चों, जय हिंद बच्चों।